जय हिंद दोस्तों, इस वीडियो में UP Police के लिए 100 डेज प्लान डिस्कस करेंगे। क्या आप जो पहले पढ़ रहे थे वहीं आपको अभी भी पढ़ना होगा या कुछ नए तरह के बुक, कुछ नए तरह के प्रैक्टिस सेट इंक्लूड करने होंगे अपने पढ़ाई में, क्योंकि आने वाले समय में आपको UP Police में नई वैकेंसी भी देखने को मिलेगी, सिपाही पद पे भी, इसके साथ साथ जो है दरोगा पद पे भी वैकेंसी देखने को मिलेगी, क्योंकि अभी आपकी एग्जाम होने वाली है नहीं। तो 100 डेज प्लान क्या रहने वाला है, आपको कैसे पढ़ाई करना है, एक एक बिंदु पे डिस्कस करेंगे। देखो UP Police कांस्टेबल नेक्स्ट जब भी एग्जाम होता है, जो कि इतना जल्दी होने वाला नहीं है, कम से कम 2 से 3 मंथ आपका समय लगेगा। अगर कभी भी एग्जाम होता है तो इसमें आपको पहले की अपेक्षा ज्यादा कट ऑफ देखने को मिलेगी, तो इसलिए आपका कंपटीशन भी तगड़ा देखने को मिलेगा। और देखो, कोई भी काम करते हो बिना प्लानिंग का यदि आप काम करते हो तो समझ लो कि उसमें आपको पहले तो पॉजिटिविटी नहीं मिलती है और कितना परसेंट सक्सेस हो पाओगे इसकी भी जो है पॉसिबिलिटी आपको दूर दूर तक नहीं दिखती है। जैसे कि एग्जाम कैंसिल हुआ तो सरकार भी अपना स्ट्रैटेजी बनाने के लिए, प्लानिंग करने के लिए 6 मंथ की समय मांगी है, तो भैया आपको भी ये समय मिला है तो आपको भी प्लानिंग करना होगा ना। बिना प्लानिंग का कुछ नहीं होता है दोस्त, प्लानिंग तो आपको करनी ही करनी पड़ेगी। तो देखिए 100 डेज में आपको क्या करना है इस पे पूर्णतः आपको ध्यान देना है। सबसे पहले 2-3 बात ध्यान दीजिए। देखिए, रोज आपको एक प्रैक्टिस सेट लगानी है, 100 डेज तक 100 प्रैक्टिस सेट लगानी है। आप ऑनलाइन लगाइए, ऑफलाइन लगाइए, डजेंट मैटर, कहीं भी लगाइए, लेकिन आप जो पहले प्रैक्टिस सेट लगा लिए हो उसको नहीं लगाना है। फिर से मैं बताता हूं, जो पहले प्रैक्टिस सेट लगा लिए हो उसको नहीं लगाना है। हाँ, पहले जो प्रैक्टिस सेट लगाए हो उसमें प्रीवियस ईयर का अगर लगाए हो तो उसको लगा सकते हो, मतलब कि 10-5 पहले प्रीवियस ईयर का प्रैक्टिस सेट लगा लीजिए, क्वेश्चन ऑफ लेवल आपको समझ में आ जाएगा। लेकिन अभी से 100 डेज का जो आप डेट बना रहे हो, जो आप स्ट्रैटेजी बना रहे हो, इसमें डेली एक नया प्रैक्टिस सेट लगाना है। मार्केट में तमाम तरह के प्रैक्टिस सेट अवेलेबल है, कोई भी खरीद के, कोई भी ऑनलाइन ऑफलाइन कहीं से भी मारिए रोज नया एक प्रैक्टिस सेट। अब देखिए क्या पढ़ना है। जैसे कि आप जीके जीएस की अगर बात करें तो जीके जीएस के लिए क्या करते होंगे, जीके जीएस के लिए या तो आप किसी टीचर के पास पढ़ते होंगे या सामान्य ज्ञान का कोई भी किताब पढ़ते होंगे। तो जो आप पढ़ते थे एज इट इज वहीं पढ़िए। लूसेंट, क्राउन, सामान्य ज्ञान, किरण का या पूजा का कोई भी प्रकाशन का आपके पास सामान्य ज्ञान है, उसको एक बार नहीं कम से कम 2 बार 3 बार पढ़ जाइए। जितना आपके पास समय है, एक समय सिनेरियो रख दीजिए कि 1 घंटा हमको ये पढ़ना है और 2 से 3 बार पढ़ जाइए। उसके बाद से यूपी का स्टैटिक जीके और करंट अफेयर, जो कि लास्ट 1.5 साल का करंट अफेयर आपको पढ़ना है, जो कि अभी नहीं पढ़ना है। अभी आप जब भी आपको एग्जाम के बारे में पता चलेगा उसके 5 दिन 7 दिन पहले पढ़ लीजिएगा। तो उत्तर प्रदेश का स्टैटिक जीके भी आपको पढ़ना है, ठीक। जो किताब आपके पास है वही पढ़ना है, ये जी बुक का मैं बात कर रहा हूं, प्रैक्टिस सेट का नहीं, वही पढ़ना है, लगातार पढ़ना है, ठीक। उसके बाद आता है मैथ। देखो बाबू, मैथ के लिए कोई अल्टरनेटिव नहीं है। अगर आप मैथ में वीक हो तो आप किसी टीचर के पास पढ़ लो, या एक और कंडीशन होता है कि मैथ में आपका कोई कोई टॉपिक वीक है तो आपको किसी के पास पढ़ने की जरूरत नहीं है। जैसे कि आपका नंबर सिस्टम ठीक है, लेकिन आपका जो है एचसीएफ और एलसीएम कमजोर है, तो इसके लिए क्या करिएगा, आप किसी टीचर के पास थोड़ी जाइएगा, आप बेकायदा किसी की क्लास लेने की और फाउंडेशन क्लास लेकर और समय व्यर्थ करने की जरूरत नहीं है। नॉर्मली आप यूट्यूब पे सर्च मारिए और एचसीएफ एलसीएम का वीडियो देख लीजिए, आपको सारी चीजें समझ में आ जाएगी, कैसे पढ़ना है, क्या पढ़ना है। बात को आप लोग गहराई से समझ रहे हैं। कोई भी मैथ की टॉपिक आपकी कमजोर है तो आपको ऐसे ही पढ़ना है, ठीक। अब अगला जो आपका रीजनिंग है, रीजनिंग की जो पोर्शन है भाई साहब, UP Police में बैकबोन का काम करता है रीजनिंग। अगर रीजनिंग में आप कमजोर हो तो आप समझ लो कि आप कुछ खास नहीं कर पाओगे, रिजल्ट तो आपसे हो ही नहीं पाएगा। तो रीजनिंग के लिए क्या करना है, ये प्रैक्टिस जो आप ये 100 प्रैक्टिस सेट लगाओगे ना, इससे मोस्टली रीजनिंग आपकी कंप्लीट हो जाएगी दोस्त, मोस्टली रीजनिंग। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि रीजनिंग आपको नहीं पढ़ना है, रीजनिंग में भी आपको पढ़ना है। क्या पढ़ना है, मानसिक अभिरुचि से जो रिलेटेड क्वेश्चन रहता है, जो कानूनी, प्रशासनिक और उसके बाद से फंडामेंटल राइट्स, ये सबसे रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है ना, जो एक, एक चैलेंज क्रिएट करता है। मान लेते हैं कि आप किसी चौराहे पे ड्यूटी कर रहे हैं, अचानक किसी वीआईपी का आगमन होता है, तो आप ट्रैफिक कंट्रोल करने के लिए क्या करिएगा, इस तरह से क्वेश्चन आ जाते हैं। या इसके अलावा इस तरह से क्वेश्चन आ जाता है कि मान लेते हैं आपका एग्जाम कराने के लिए ड्यूटी लगी हुई है किसी एग्जाम सेंटर पे, तब तक क्या होता है कि आपको कुछ संदिग्ध बच्चे मिलते हैं जिनके पास चीट पुर्जा है, तो उस स्थिति में आप क्या करिएगा, एग्जाम को रोकिएगा या उस लड़के को पकड़ के कस्टडी में करिएगा या उस लड़के को जेल में डालिएगा या उस लड़के को मारिएगा। इस तरह के तमाम सारे पॉइंट्स रहते हैं जिसमें आपको खोजना रहता है। तो भैया इसमें सब दिमाग का खेल होता है, इसके लिए तो पढ़ाई कहीं नहीं है, लेकिन मैं इसके लिए भी आपको बुक बता देता हूँ। किरण पब्लिकेशन का मानसिक अभिरुचि से रिलेटेड एक बुक मिलेगा आपको, जिसपे मानसिक अभिलुब्धि और मानसिक अभिरुचि करके लिखा होगा, तो उस बुक को आप लोग परचेज कर सकते हो। इसके अलावा दो प्रैक्टिस सेट जिसमें बहुत बढ़िया से दिया है, जैसे कि हरिहंत पब्लिकेशन का एक प्रैक्टिस सेट है, उसमें भी बहुत बढ़िया जो है ये मानसिक अभिरुचि से क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा किरण पब्लिकेशन का प्रैक्टिस सेट है, तो खैर इसमें जो है थोड़ा सा एडवांस लेवल का क्वेश्चन दे दिया है, जैसे कि दरोगा में जो क्वेश्चन पूछा जाता है अधिकार वगैरह और धारा वगैरह से क्वेश्चन दे दिया है, तो थोड़ा सा ये टफ हो जाता है, लेकिन ये भी बुक बढ़िया है। तो आपको रीजनिंग में क्या तैयारी करना है, 100 प्रैक्टिस सेट लगाइएगा ना तो लगभग सारा आपका रीजनिंग का टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आपको रीजनिंग नहीं पढ़ना है। रीजनिंग में क्या पढ़ना है, नॉन वर्बल वर्बल सारा लगभग टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा, लेकिन दो तीन टॉपिक जो है जहां तक हमें लग रहा है कि लड़कों को फंसता है, जैसे कथन कारक वाले होते हैं, ये कथन कारक जो होते हैं कारक, उसके बाद तर्क वाले होते हैं, ये सारे क्वेश्चन फंसते हैं। उसके बाद से जो है गोला मेज वाले होते हैं, जिसपे छह सात गो बंदे रहेंगे, उसको गोला पे बैठाया जाएगा, किसी के दाएं किसी के बाएं, तो पूछता है कि इसके सामने कौन है। तो ये थोड़ा सा प्रैक्टिस वाले क्वेश्चन है, यहाँ से आपका फंस सकता है। उसके बाद से जो है आपका ये मानसिक अभिरुचि वाला जो क्वेश्चन है ये फंस सकता है। तो ये तीन चार टॉपिक का वीडियो आप यूट्यूब पे देख लीजिए, बाकी आपका रीजनिंग का पोर्शन प्रैक्टिस सेट से ही कंप्लीट हो जाएगा। जब सौ दिन का आप रणनीति तैयार करिएगा तो आप दस दिन जब पढ़िएगा ना तो आपको खुद समझ में आएगा आपको सबसे ज्यादा कहाँ ध्यान देना है। जहां तक हमें लग रहा है सबसे ज्यादा ध्यान आपको जीके जीएस और मैथ में ही देना होगा। अब आते हैं हिंदी पे, जो कि आपका ये भी स्कोरिंग सब्जेक्ट है। तो भैया हिंदी का क्या सीन है ना कि हिंदी जैसे रीजनिंग है ना वैसे ही जस्ट लाइक हिंदी है। और समझ लो कि UP Police का हिंदी ऐसा हो गया है जीके जीएस की तरह, मतलब कि कुछ क्वेश्चन आपसे ऐसे पूछ दिए जाएंगे जो आपको समझ से परे रहेंगे। जैसे कि बर्तनी से ही, टेंस से ही जो आपका काल जो पूछता है, एक वाक्य दे देगा, पूछेगा कि किस काल में है, वर्तमान काल, भूतकाल, भविष्य काल, उसमें संदिग्ध वर्तमान काल वगैरह टाइप का दे देता है, ये भी आपको फंसा सकता है। उसके बाद विलोम शब्द दे देता है, ये भी आपको फंसा देता है। जैसे कि 35 क्वेश्चन आए थे UP Police कांस्टेबल के, जो पेपर आप दिए होंगे उस पेपर में 10 से 12 क्वेश्चन ऐसे थे ना भाई, जो बहुत बढ़िया पढ़ने वाले लड़के होंगे ना वही बना पाएंगे, 10 से 12 क्वेश्चन। बाकी 25 क्वेश्चन तक कोई भी, 25-26 क्वेश्चन कोई भी बना लेगा। तो 10 से 12 क्वेश्चन थे जो जो वाकई में आपको समझ लीजिए कि जो हिंदी में घुस के बढ़िया से पढ़ा है वही बना पाएगा। अब कुछ कुछ ऐसे आपसे क्वेश्चन पूछ दिए गए थे, जैसे कि पर्यायवाची शब्द ही पूछ दिए गए थे जो आपसे नहीं बनेंगे भाई, तो आपको उसमें समय देना पड़ेगा। हिंदी में क्या करना है कि डेली एक टॉपिक पढ़ना है, डेली एक टॉपिक पढ़ना है, दो बुक रखना है। एक तो पहले हिंदी व्याकरण का कोई भी किताब ले लीजिए, लूसेंट का भी मिलता है, सरल हिंदी व्याकरण मिलता है, तमाम सारे मार्केट में आदित्य पब्लिकेशन का मिलता है, कोई भी एक व्याकरण का किताब ले लीजिए और उसके बाद से एक प्रैक्टिस सेट ले लीजिए, हिंदी का एक प्रैक्टिस सेट ले लीजिए। किरण पब्लिकेशन का प्रैक्टिस सेट आता है जो कि हम, हमने बताया भी था, आप लोगों को रिकमेंड भी किया हूँ। प्रैक्टिस सेट ले लीजिए। क्या करिए कि उस चैप्टर को आप पढ़िए, ठीक है, और उसका प्रैक्टिस सेट लगाइए। इससे क्या होगा ना कि पहले तो आप पढ़ लिए, थ्योरी पढ़ लिए, और उसके बाद प्रैक्टिस सेट लगाइएगा ना तो आपको पता चलेगा कि क्वेश्चन कैसे क्रिएट किए जा रहे हैं। विशेषण से 3 से 4 क्वेश्चन पूछा था, प्रविशेषण, क्रिया विशेषण, विशेष्य, ये सबसे क्वेश्चन पूछ देता है, लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, भैया वाक्य दे देगा, पूछेगा प्रविशेषण कौन है, तो लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आखिर कहीं ना कहीं प्रैक्टिस का भाव है तब ना। तत्सम तद्भव से क्वेश्चन पूछा था, संधि से क्वेश्चन पूछा था, लेकिन लड़के फंस जाते हैं। तो यही सब चीज आपको जो है क्लियर करना है। तो अब तो जो है आप सेकेंड बार आपको चांस मिला है तो कहीं ना कहीं आपको बकायदा रणनीति बनानी पड़ेगी ना। तो एक थ्योरी का बुक रखिए, एक प्रैक्टिस सेट रखिए, अलग से हिंदी का, क्योंकि कहीं ना कहीं ये दस क्वेश्चन आपको बनानी है ना भाई साहब, तो इसके लिए आपको इस तरह से मेहनत करनी पड़ेगी। और जिन लड़कों का रिजल्ट होगा ना, वो समझ लो कि हिंदी में कम से कम तीस क्वेश्चन तो सही डेफिनेटली करेंगे, तभी होगा। और यूपी पुलिस कांस्टेबल का पेपर आप लोग देख ही लिए होंगे, कुछ क्वेश्चन तो बिल्कुल लॉलीपॉप थे, मतलब समझ लो कि देखते आप रंग के चले आओगे, लेकिन कुछ क्वेश्चन जो थे आपके दिमाग को हिलाने वाले थे। तो इस बात को ध्यान रखना है, बस यही आपको काम करना है। ज़्यादा आपको फोकस कहाँ करना है, जीके जीएस, जो कि मैंने आपको बताया एक से डेढ़ घंटा समय देना है। और उसके बाद हिंदी के लिए जो है आप एक दो बुक ले लीजिए और मैथ देख लीजिए आपका वीक सेक्शन क्या है, उस पर काम करिए। बस यही काम करना है आपको, इस तरह से पढ़ाई करना है। टोटली आपको एलिमिनेट एलिबरेट कर लेना है कि हमारा कौन सा सेक्शन कमजोर है, कहाँ पे हमको ज़्यादा ध्यान देना है। अब फाउंडेशन क्लास नहीं पढ़ना है, फिर से मैं बताता हूँ, किसी टीचर के पास घुस के फाउंडेशन क्लास, ये वीडियो देख ले, वो वीडियो देख ले, इस तरह से जो है अपने दिमाग में फितूर नहीं पालना है। किताब अच्छी अच्छी खरीदिए और खुद बैठिए, खुद एनालिसिस करिए, पढ़िए, देखिए क्या कमी है, तब जो है आपको सक्सेस मिलने वाला है। ऐसे पढ़ाई करिए, जरूर आप जो है एक सीट अपना कंफर्म कर पाइएगा। अब एग्जाम के बारे में बात करें तो भैया एग्जाम डेफिनेटली जब छह मंथ का समय लिया गया है, आर ओ आर ओ का भी पेपर कैंसिल हो गया है, तो ये सारा एग्जाम आपको लगभग सेम देखने को मिलेगा। तो उम्मीद कर सकते हो कि जुलाई से अगस्त तक ही ये पेपर होगा, क्योंकि अभी सरकार जो है अपने इलेक्शन मोड में जाने वाली है और इलेक्शन में जाने के बाद से ये कुछ नहीं आपको देखने को मिलेगा। इसके बीच में हो सकता है कि आपको दरोगा की वैकेंसी, फिर से आपको जेल वार्डन, ड्राइवर, एसएसएफ, ये सारी वैकेंसीज है जो आपको देखने को शायद मिल जाए।